Hello friends, welcome to Just Legal, and today we are going to discuss the historical school of the law. So I am Aditya Sharma and आज हम HISTORICAL SCHOOL के बारे में बात करेंगे। तो पहले हम ये देखते हैं कि चीफ एक्सपोनेंट्स कौन-कौन थे अपने HISTORICAL SCHOOL के। तो Montesquieu थे, ये हमारे रेनेसेंस के टाइम के थे। दो HISTORICAL SCHOOL के फाउंडर जो हमारे Savigny थे, वो ये स्कूल बाद में फाउंड हुआ है, बट हम कह सकते हैं कि Montesquieu जो थे, इन्होंने इस स्कूल की जो कॉर्नर स्टोन है या फिर इसकी जो नींव है जो, वो Montesquieu ने रखी है। उसके बाद हमारे दूसरे हैं Frederick Carl von Savigny, ये फादर हैं इस स्कूल के। फिर हैं हमारे Henry Maine और फोर्थ हैं हमारे जॉर्ज फ्रेडरिक puchta. तो हम इसमें क्या है कि इन तीन के मेन, इन तीन जो जूरिस्ट हैं मेनली Montesquieu, Savigny और मेन के बारे में डिस्कस करेंगे। अब हम देखते हैं कि इस स्कूल का बैकग्राउंड क्या है, ये स्कूल कैसे आया, तो ये सारी चीज़ें हम इसमें देखने वाले हैं। तो पहली बात तो क्या था कि उस टाइम पे नेचुरल, जो नेचुरल लॉ फिलोसफर थे उनका मेन क्या था, वो किस चीज़ में कि लॉ का एम क्या है और पर्पस क्या है, उनका सिर्फ इतना ही इंटरेस्ट था। वहीं अगर आप एनालिटिकल स्कूल की बात करते हैं तो एनालिटिकल स्कूल का मतलब यही पूरा बिलीव था कि जो लॉ आना, लॉ आना चाहिए वो स्टेट द्वारा आना चाहिए, एक कमांड ऑफ अथॉरिटी होना चाहिए, है ना। मतलब जैसे अपने ऑस्टिन साहब उसके वो थे, हेड थे, फादर थे। उसके बाद लेकिन अब क्या हुआ कि HISTORICAL SCHOOL जो था उसका अप्रोच बहुत अलग था। तो उस ये जो HISTORICAL SCHOOL आया वो रिएक्शन था एनालिटिकल स्कूल और नेचुरल लॉ के स्कूल के अप्रोचेस के अगेंस्ट में एक रिएक्शन निकला, वो HISTORICAL SCHOOL था। तो इन लोगों के अप्रोच क्या थे कि पहली चीज तो HISTORICAL SCHOOL का जो पहला अप्रोच था, जो हमारे Savigny साहब ने भी कहा है कि law is found not made. तो उनका कहना यह है कि लॉ जो है वो एक ग्रेजुअली धीरे धीरे टाइम के साथ मिला है, हमने उसको ढूंढा है, वो मिला है, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि कोई अथॉरिटी आई और उसने एक लॉ बना दिया तो वो लॉ है, नहीं। उनका कहना ये था कि लॉ था, हमेशा से था और वो अपने हिसाब से इवॉल्व हो रहा था और उसको ढूंढा गया है, वो किसी ने बनाया नहीं है। तो ये इसकी पहली अप्रोच थी। दूसरा उन्होंने ये भी कहा है कि law is a product of social growth. उन्होंने कहा कि लॉ की ग्रोथ कहाँ से होगी कि भाई सोशल ग्रोथ से होगी, कि जैसे जैसे सोसाइटी बढ़ेगी, लोगों का इंटरेक्शन बढ़ेगा, तो वैसे वैसे ही वो अपने एक, आ, सब अपने अपने नॉर्म्स तैयार कर लेंगे, अपने रूल्स तैयार करेंगे और फिर वहीं से हमारा लॉ निकलता है। तो इसकी ये दो मेन अप्रोचेज हैं। उसके बाद क्या है कि यहाँ आप देखिए कि जो HISTORICAL jurist हुए हैं उन्होंने लॉ को किस तरीके से बताया गया है, एक बायोलॉजिकल ग्रोथ। बायोलॉजिकल ग्रोथ जैसे कि जो हम प्लांट्स या एनिमल्स में देख सकते हैं कि अगर कोई बीज है, बीज को हम जमीन में डालेंगे, फिर वो अंकुरित होगा, उसमें से पेड़ निकलेगा।
और उसी तरीके से हम अपना देखें तो हम हम, हमारा बर्थ होता है, फिर हम बड़े होते हैं। तो उन्होंने लॉ को भी इसी तरीके से बताया गया है कि लॉ जो है उसकी वो एक बायोलॉजिकल ग्रोथ है, मतलब वो समय के साथ धीरे धीरे इवॉल्व होता है और बढ़ता है। और ये कोई ऐसा नहीं है कि कोई आदमी आएगा या कोई अथॉरिटी बैठेगी या चार पांच लोगों का ग्रुप बैठेगा और वो बना के चला जाएगा। तो ये इस चीज़ को उन्होंने नेगेट कर दिया। अच्छा, अब इसकी ये जो इस स्कूल का जो HISTORICAL SCHOOL का मोटो है वो हम इस मैक्सिम से लेते हैं कि उबी यूबी सोसाइटस इबी लेक्स। इसका मतलब क्या है कि जहां सोसाइटी है वहां लॉ है। अच्छा, आप इसको सोशलॉजिकल स्कूल से कंफ्यूज मत होइएगा, क्योंकि अल्टीमेटली ये सोसाइटी की बात तो कर रहे हैं, लेकिन ये लॉ को जो है वो सिर्फ सोनली सोसाइटी से नहीं ड्राइव कर रहे हैं, ये उसके हिस्टोरिकल एस्पेक्ट में भी जा रहे हैं कि ये पुराना चला आ रहा है। तो ये इसका बैकग्राउंड था। अब हम Montesquieu की बात करते हैं, क्योंकि यही वो हैं जिन्होंने रेनेसांस के टाइम पे इस स्कूल की फाउंडेशन रखी थी। तो इनका टाइम पीरियड क्या था? इनका 1689 से 1755 थे और ये फ्रेंच फिलोसफर थे और इन्होंने इन्होंने हमारे HISTORICAL SCHOOL की फाउंडेशन लेड की। और इनकी जो काफ़ी फेमस बुक हुई थी उस समय पे उसका नाम था स्पिरिट ऑफ लॉ। ये इस टाइप की जो क्वेश्चंस है ना वो आपसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं कि Montesquieu ने कौन सी किताब लिखी थी या Montesquieu ने कौन सी थ्योरी प्रोपाउंड की थी। तो इस टाइप की चीज़ें आती हैं, जैसे कि अपनी जो सेपरेशन ऑफ पावर थ्योरी जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी है और मोस्टली कॉन्स्टिट्यूशन में रहती है, तो ये थ्योरी थ्योरी किसने प्रोपाउंड की थी? हमारे Montesquieu ने की थी। अच्छा, Montesquieu ने एक बोला था कि laws are creation of climate and local institutions. तो इससे आप समझिए कि इन्होंने लॉ को एज ए यूनिवर्सल नहीं माना, इन्होंने माना, इन्होंने ये बोला है कि लॉ कहाँ से आता है, कैसे बनता है, वो इन्होंने एक, एक तरीके से नेशनल नेशनलिस्टिक व्यू दे दिया कि भाई एक सोसाइटी है या एक कंट्री है, लॉ जो होगा वही उनकी नीड के अनुसार उन हिसाब से होगा, वहाँ के लोगों की सोच के हिसाब से होगा, या वहाँ पे क्या इंस्टीट्यूशंस हैं उसके हिसाब से होगा। तो अब हम बात करते हैं फ्रेडरिक कार्ल वॉन Savigny की। तो Savigny का टाइम पीरियड क्या था? 1779 से 1861, और ये जर्मन फिलोसफर थे और ये फादर भी थे HISTORICAL SCHOOL के, फाउंडर थे। तो ऐसा कोई भी क्वेश्चन आए कि भाई HISTORICAL SCHOOL के फादर कौन थे, तो आप लिखेंगे उसमें फ्रेडरिक कार्ल वॉन Savigny. और अच्छा, इनको ना उस टाइम पे डार्विनियन बिफोर, इनको एक उपाधि दी गई कि ही वॉज दी और he is the Darwinian before the Darwin, यानी कि डार्विन से पहले भी एक डार्विन थे। ऐसा इनको क्यों बोला गया? इनको इसलिए ऐसा बोला गया क्योंकि जो लीगल सिस्टम की जो एवोल्यूशनरी प्रिंसिपल इन्होंने दिया, इन्होंने उसको बायोलॉजिकल ग्रोथ से कंपेयर किया कि कैसे चीज़ें, कैसे लॉ जो है वो टाइम के साथ सोसाइटी में कैसे डेवलप होता है स्लोली एंड ग्रेजुअली, जैसे कि डार्विन की थ्योरी थी हमारे साइंस में। तो इसलिए इनको डार्विन की उपाधि दी गई, बिफोर डार्विन। अच्छा, अब क्या है कि हम ये जाने, हम अब हम ये जानेंगे कि फ्रेडरिक जो Savigny थे हमारे, इनकी लाइफ में ऐसा क्या हुआ कि ये, ये जो इन, इन्होंने हिस्टोरिकल स्कूल की फाउंडेशन रखी। तो ये क्या था कि ये उस दौर उस दौर में रहते थे जब फ्रेंच रिवॉल्यूशन चल रहा था और नेपोलियन नेपोलियन हर जगह वॉर करता था और वहाँ पे कॉन्क्वेस्ट कर लेता था। तो क्या हुआ कि जर्मनी भी वहीं फ्रांस के पास था और वो काफ़ी हिस्सों में बटा हुआ था, वो यूनिफाइड नहीं था। तो Savigny भी वहीं के थे। तो क्या हुआ कि वहाँ पे नेपोलियन ने वॉर किया और वहाँ पे उस जगह को कॉन्कर कर लिया और ज़बरदस्ती वहाँ पे फ्रेंच कोड इम्पोज किया जाने लगा। तो पहली जो इनका रिएक्शन था वो इसके अगेंस्ट ऑलरेडी था कि फ्रेंच कोड यहाँ नहीं लगना चाहिए। वहीं दूसरी तरफ क्या हुआ कि एक प्रोफेसर तहबूत करके थे जो नेचुरलिस्ट नेचुरलिस्ट थे और उन्होंने लीगल यूनिफिकेशन की बात की पहले जर्मनी की, किसके अंडर, नेपोलियनिक कोड के अंदर, जो कि बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं था किसको, हमारे Savigny साहब को। तो उसके अगेंस्ट में उन्होंने क्या किया कि अपना पैम्फलेट इशू किया और उस, उसका नाम था on the vocation of our age for legislation and jurisprudence. तो इसको आप याद कर लीजिए या आप इसको ध्यान में रख लीजिए क्योंकि माइट भी ये क्लैट जैसे एग्जाम में एलएलएम के ENTRANCE जो एग्जाम होता है उसमें ये पूछा जा सकता है। तो इसमें इन्होंने एक तो ये थ्योरी रखी थी कि जो लॉ है और सोसाइटी है they go hand in hand, मतलब वो साथ साथ चलते हैं, दे आर इंटर रिलेटेड, आप उनको अलग करके मतलब बात नहीं कर सकते हैं। तो लॉ और सोसाइटी साथ साथ हैं। फिर Savigny ने इसी थ्योरी, इसी पैम्फलेट के अंदर अपनी ये थ्योरी दी थी कि law should reflect the nationality, कि जो लॉ है उसमें पता चलना, पता चलना चाहिए कि आ, आप किस नेशन को बिलोंग करते हैं, क्या आपके कल्चर हैं, क्या, क्या ट्रेडिशंस हैं। तो इसलिए इन्होंने कहा कि जो जर्मन लॉ होंगे या जर्मनी में जो लोग होंगे उन पे वही लॉ इम्पोज होगा जो कि उनके, उनके कस्टम्स, उनके ट्रेडिशन, उनके कल्चर के अकॉर्डिंग होंगे। तो ये Savigny ने अपने इस पैम्फलेट के अंदर ये बात की थी। फिर जो सेंट्रल थीम थी Savigny की थीसिस की वो ये थी कि language, culture, the constitution and manner of manners of the people determined by the peculiar character of people by its national spirit, यानी Volkgeist. अब Volkgeist क्या है? Volkgeist क्या है? ये Volkgeist ये है कि एक common consciousness of all the people, national spirit जिसको उन्होंने बोला है। तो इनकी सेंट्रल थीम में इन्होंने किस चीज, किस चीज पे फोकस किया है? लैंग्वेज पे, कल्चर पे, लोगों के ट्रेडिशन, उनके मैनर्स, तो ये उनके क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, तो उस हिसाब से उनकी कॉमन कॉन्शियसनेस क्या है, तो उस हिसाब से लॉ होना चाहिए। ये इनकी सेंट्रल थीम थी। जैसे हम इंडिया की बात करें कि जब साइमन गो बैक और ये, ये वाले जब हमारे फ्रीडम फाइटर्स थे तो इनकी कॉमन कॉन्शियसनेस थी कि भाई इंडिया का जो गवर्नेंस होना चाहिए, एजुकेशन सिस्टम होना चाहिए, it should be according to the Indian people and their culture, custom and their consciousness. तो ये इन्होंने बात की थी। तो ये एक सिमिलर आप कंसेप्ट टाइप में ले सकते हैं। तो Savigny ने क्या किया? Savigny ने बोला कि law is like a language. अब इन्होंने इसको क्यों बोला कि उन्होंने लैंग्वेज को, लॉ को लैंग्वेज से इसलिए कंपेयर किया कि उन्होंने कहा कि लैंग्वेज भी जो है वो धीरे धीरे स्लोली एंड ग्रेजुअली सोसाइटी में अपने आप को इस्टेब्लिश करती है और ग्रोथ करती है। जैसे कि और वो अपना फॉर्म जो है वो हमेशा बदलती रहती है according to the needs of the people. तो उन्होंने कहा लॉ भी ऐसा ही होता है। जैसे हम एग्जाम्पल लें तो पहले हमारे यहाँ पुराने टाइम में संस्कृत चलती थी जो सबको नहीं आती थी, फिर धीरे धीरे पाली आई, प्राकृत आई, हिंदी आई। अब हिंदी में भी आ, मतलब बहुत सारे लोकलाइज्ड वर्जन हैं। तो लॉ भी इसी तरीके से है। उनका ये कहना है कि लॉ भी ऐसे धीरे धीरे बढ़ता रहता है सोसाइटी के हिसाब से। फिर अब हम इनकी जो बेसिक अप्रोच थी Savigny की उसको हम पाँच पॉइंट में कवर करते हैं ताकि कभी आपको क्वेश्चन आए तो आप उसको तुरंत पकड़ लें और अपना आंसर सही कर सकें। तो पहला हम डिस्कस कर चुके हैं कि law is found not can not it can not be made. Law हमेशा मतलब हमने ढूंढा है जो हमेशा से था, एग्जिस्ट करता था। दूसरा इन्होंने कहा कि लॉ इज लाइक लैंग्वेज जो अपने इवॉल्व होती है धीरे धीरे सोशल इकोनॉमिक और अदर फैक्टर्स से, ये भी हम डिस्कस अभी हमने किया। फिर उन्होंने कहा कि law can not be universal validity, इन्होंने लॉ को यूनिवर्सल नहीं बताया। मैंने आपको जैसे बताया कि इन, इन, इन्होंने भी उसको एक नेशनलिस्टिक फीचर दिया है कि वहाँ के लोगों के हिसाब से होना चाहिए। फिर इन्होंने इसका मेन चीज़ ये है कि इन्होंने क्या बोला है कि कस्टम जो है वही फॉर्मल सोर्स ऑफ लॉ है। वही हम एनालिटिकल स्कूल की बात करें तो वहाँ क्या बोला गया था, वहाँ ये बोला गया था कि command of the authority, political superior जो है वही है फॉर्मल सोर्स ऑफ लॉ। पर यहाँ किसको बोला गया है, कस्टम, इसलिए हम इसको हिस्टोरिकल स्कूल बोलते हैं। फिर आते हैं हमारा Volkgeist. इसमें क्या है कि वही common conscious consciousness of the people, वहीं से हमारा लॉ ड्राइव होना चाहिए कि लोगों की कॉमन कॉन्शियस है। तो ये इसमें बोला गया था। अब क्या हुआ कि इनने जो थ्योरी दी उसने कुछ क्रिटिसिज्म भी अट्रैक्ट किए, जैसे कि प्रोफेसर एलन थे, उन्होंने ये बोला कि ज़रूरी नहीं है कि सारे कस्टम्स जो हैं वो एक बहुत मेजोरिटी से ही आए, कुछ कस्टम्स जो होते हैं एक माइनॉरिटी या ग्रुप ऑफ पीपल रूलिंग क्लास बना देती है जो कि स्ट्रांग और स्ट्रांग और अपने इंटरेस्ट के हिसाब से बनाती है। जैसे कि स्लेवरी हो गई आपकी, तो स्लेवरी भी एक तरीके का लॉ ही बन लीगलाइज था उस समय पे। जूलियस स्टोन आए, इन्होंने कहा कि Savigny ने लेजिस्लेशन को as a instrument of social change ignore कर दिया। उन्होंने कहा, उन्होंने पूरा फोकस किस पर दिया, कस्टम्स पे। लेकिन कुछ ऐसे कस्टम्स भी थे हमारे, कैसे थे कि सती जैसे डाइवोर्स या इंट्रोडक्शन ऑफ डाइवोर्स हो गया या चाइल्ड मैरिज का प्रोहिबिशन हो गया, डाउरी प्रोहिबिशन हो गया, तो ये सारे कस्टम्स थे। लेकिन लेजिस्लेशन से हमने लेजिस्लेशन लाके इनको हटाया, एबॉलिश किया, प्रोहिबिट किया। तो legislation as instrument of change, Savigny ने इसको इंपॉर्टेंस ही नहीं दी। वहीं अब हम बात करते हैं कि Savigny खुद नेशनल कैरेक्टर की बात करते हैं कि लोगों के ट्रेडिशन कस्टम उठाने चाहिए, और ये इनने खुद अपनी इंस्पिरेशन कहाँ कहाँ थी इनकी, रोमन लॉ से थी। तो ये थोड़े हिपोक्रेसी टाइप की हो गई है। अब क्या है कि जो फर्दर इनकी क्रिटिसिज्म है वो ये कहते हैं कि ज़रूरी नहीं है कि जो कस्टमरी लॉ हो वो पूरी जो पीपल है उनकी कॉन्शियसनेस रिप्रेजेंट कर रही है। कुछ लोकल कस्टम्स भी होते हैं लोगों के अपने अपने, हर ट्राइब ट्राइब होती है, सोसाइटी होती है अलग अलग।
और सबसे जो नेगेटिव पॉइंट इनकी थ्योरी का था, जो Volkgeist आप जिसकी बात कर, अपन बात कर रहे हैं पीपल कॉन्शियसनेस, इसका हिस्ट्री में आप देखेंगे गलत तरीके से इस्तेमाल किया गया है। जैसे कि आप ना, नाजी पार्टी ले लीजिए, इनकी इसी थ्योरी के इसी, इनकी इसी थ्योरी को लेके फासिस्ट ने इस अपनी जो अपनी जो मूवमेंट था उसको जस्टिफाई किया था, यही नाजीज ने किया था। तो इनकी इस थ्योरी का हमेशा गलत इस्तेमाल भी, मोस्टली गलत इस्तेमाल भी किया गया है। अब हम बात करते हैं सर Henry Maine, जो हमारे थर्ड चीफ एक्सपोनेंट हैं इस स्कूल के। तो अब हम इनके बारे में बात करते हैं। इनका टाइम पीरियड क्या था? 1822 से 1888। ये इंग्लिश के इंग्लिश फिलोसोफर थे और अपने टाइम के मतलब इंग्लैंड के बहुत बड़े हिस्टोरिकल मूवमेंट के पार्ट भी थे। तो English historical school of jurisprudence, अगर historical school of jurisprudence आए तो आप Savigny लिखेंगे किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, लेकिन founder of English historical school of jurisprudence अगर बात आएगी तो आप हमेशा Henry Maine का नाम लिखेंगे। तो अब हम तो ये इंग्लिश jurisprudence थे। और सबसे अच्छा, अच्छा इनकी खासियत क्या थी कि ये रोमन लॉ से भी अवेयर थे, इंग्लिश कॉमन लॉ से भी अवेयर थे और हिंदू लॉ भी इनको पता था, क्योंकि जहाँ तक मुझे पता है कि ये इन्होंने इंडिया आके भी अपनी कुछ रिसर्च की है अपने jurisprudence की फील्ड में। तो इन्हों, इन्होंने इनकी, इनका एक वर्क है एंशियंट लॉ करके, जो कि 1861 में पब्लिश हुआ था। तो आप इसको नोट कर लीजिएगा क्योंकि ये आपको competitive एग्जाम में मिल सकता है एज ए फैक्चुअल क्वेश्चन। तो अब इन्होंने कहा है कि इन्होंने किस चीज़ पे ज़्यादा एम्फेसाइज किया Henry Maine ने, कि आदमी इंसान के इमोशंस पे, उसकी हैबिट, उसके डीप इंस्टिंक्ट, मतलब वो कैसे कैसे डेवलप हुए हैं हिस्टोरिकली। तो इन्होंने उससे फिर अपनी चीज़ें, अपनी जो थ्योरी है लॉ की, उसको ड्राइव किया है। तो अब इन्होंने क्या किया कि इन्होंने बोला कि जो लीगल डेवलपमेंट है इसमें बहुत सारी स्टेजेस हैं। तो उसी बेसिस पे और अपनी कंपैरेटिव स्टडी में इन्होंने क्या किया कि सोसाइटी को दो हिस्सों में बांट दिया, एक स्टैटिक सोसाइटी और एक प्रोग्रेसिव सोसाइटी। तो जब हम स्टेजेस ऑफ लीगल डेवलपमेंट की बात करते हैं तो पहले हम बात करते हैं कि स्टैटिक सोसाइटी में लीगल डेवलपमेंट कैसे हुआ, फिर हम आते हैं अपनी प्रोग्रेसिव सोसाइटी में। तो फर्स्ट, तो इन्होंने इसको तीन स्टेज में बांटा। तो फर्स्ट स्टेज क्या है कि फर्स्ट स्टेज में ये था कि किंग के पास डिवाइन राइट्स हैं जो सीधे भगवान से आते हैं और वही एक एब्सोल्यूट रूल, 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 रूलर हैं। तो इस टाइम पे कोई प्रिंसिपल नहीं था गवर्नेंस का इस टाइप में, सिर्फ रूलर जो कह दे वही लॉ था। अब सेकंड स्टेज क्या आई कि सेकंड स्टेज में जो डिक्लाइन, पावर डिक्लाइन हुई रूलर की, जो कि एक पैट्रियार्कल रूलर जो थे उनकी पावर डिक्लाइन हुई और एक ग्रुप ऑफ पीपल जो पॉलिटिकल और मिलिट्री से थे वो इमर्ज हुआ और उन्होंने कुछ नॉर्म्स या कुछ रूल्स बनाए और ये कस्टम्स का बेसिस फॉर्म हो गया, उनके जो जजमेंट्स थे, तो इससे कस्टम्स फॉर्म हुए।
फिर क्या हुआ कि ये जो मोनोपोली थी, ये, ये जो कुछ ग्रुप ऑफ पीपल जो लॉ कस्टम्स बनाए जा रहे थे, उनकी मोनोपोली जो है वो ब्रेक की गई और फिर एक लीगल सिस्टम जो था उसका कोडिफिकेशन किया गया, उसको लिखा गया। तो उससे क्या हुआ कि पहले ओली, जो ओली, ओलिगार्क थे वो अपने हिसाब से कुछ भी कस्टम बना देते क्योंकि वो पावरफुल थे, लेकिन अब कोडिफिकेशन की वजह से क्या हो गया कि अब वो उस चीज को बदल नहीं सकते हैं। तो इसलिए जो थर्ड स्टेज थी उसमें उन जो कस्टम्स को कस्टम्स थे या जो कॉमन कॉन्शियसनेस थी उस वहाँ के पीपल की, तो उसको लिख दिया गया। तो ये तीन स्टेज जो थी ये स्टैटिक सोसाइटी की थी। फिर इन्होंने कहा कि अब हम प्रोग्रेसिव सोसाइटी की बात करते हैं कि प्रोग्रेसिव सोसाइटी में कैसे वो मतलब लीगल डेवलपमेंट हुआ। तो इन्होंने कहा कि स्टैटिक सोसाइटी में क्या है कि एक पॉइंट के बाद जो है वो लॉ जो है वो मतलब स्टेबल हो जाता है और प्रोग्रेस नहीं करता है, जबकि लॉ आप लॉ is a मतलब एक लिविंग लॉ है, वो हमेशा चलते रहना चाहिए क्योंकि सोसाइटी हमेशा बढ़ती है। तो इन्होंने इन्होंने लीगल डेवलपमेंट लीगल डेवलपमेंट में प्रोग्रेसिव सोसाइटी में क्या बात करी, इन्होंने तीन डेवलपमेंट्स बताए। एक बोला Legal fiction, दूसरा बोला इक्विटी और तीसरा बोला लेजिस्लेशन। तो अब Legal fiction क्या है कि Legal fiction में क्या है ना कि हम चीजों को सपोज करते हैं। क्यों करते हैं? ताकि चीजों को हम सिंप्लीफाई कर सक, कर सकें, पॉलिसी मेकर के लिए इजी हो जाए चीजें समझ, समझने के लिए और समझाने के लिए। जैसे कि पोजेशन हो गया, अगर आप पोजेशन का लिटरल टर्म अगर आप इसको समझें तो लिटरल टर्म क्या है कि किसी चीज का फिजिकल एक्वायरमेंट कर लेना। लेकिन जब आप इसको लीगल सेंस में पढ़ेंगे तो इसमें फिजिकल एक्विजिशन की कोई बात ही नहीं कही की गई है। पोजेशन का पोजेशन का मतलब भी उसमें अलग है। पोजेशन का मतलब कोई चीज आपके नाम पे होना। तो ये पोजेशन की बात इन्होंने मतलब उसमें मतलब चेंज हो, जैसे एडॉप्शन आया, हम जूरिस्टिक पर्सन होते हैं, जो कंपनी हम फॉर्म करते हैं तो वो कंपनी फॉर्म करते हैं उसको एक लीगलिस्टिक पर्सन की एक स्टेटस दे देते हैं। तो ये क्या है, ये सब हमारे एक Legal fiction है जो हम सपोज करते हैं ताकि जो रिजिडिटीज हैं फॉर्मल लॉ की वो खत्म हो जाए, एक फ्लेक्सिबिलिटी आए, पॉलिसी मेकर्स को प्रॉब्लम ना आए। तो ये सारी Legal fiction में हमारे काम आती हैं। अब इक्विटी क्या है? इक्विटी जो है वो एक सेकेंडरी सिस्टम है लॉ का, यानी कि जैसे हम एक कंसेप्ट की बात करते हैं कॉन्स्टिट्यूशन में, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में या अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन में, ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ, यानी कि कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो बियॉन्ड लॉ चली जाती हैं। मतलब कई कई बार जजेस के पास ऐसे केस आते हैं जो वो लॉ से बाहर जाके उस पर जजमेंट देते हैं, तो वो होती है इक्विटी। मतलब आप एक मॉरल, एक मॉरल कि क्या सही है क्या गलत है, तो इक्विटी, इन्होंने इक्विटी को बहुत एक सुपीरियर सैंक्टिटी दी है अबव दी लॉ। तो हो सकता है कि इक्विटी कभी लॉ को भी डिस्प्लेस कर दे। तो इक्विटी इन्होंने तीसरा इसकी लीगल डेवलपमेंट बताई। और फिर तीसरी जो बताई इन्होंने वो बताया लेजिस्लेशन। लेजिस्लेशन यानी कि फाइनल डेवलपमेंट ऑफ लॉ, यानी कि सारी चीजें Legal fiction हमने बना लिए, हो सकता है इक्विटी भी बहुत सारी, इक्विटी की भी हम बहुत सारी चीजें ले लेते हैं। तो इन्होंने कहा कि लेजिस्लेशन जो होगा ना वो फाइनल डेवलपमेंट लॉ है, और यहाँ पे लॉ मतलब यहाँ पे लॉ बन जाता है, फिर धीरे धीरे सोसाइटी के हिसाब से वो चेंज भी होता रहता है। तो इन्होंने कहा है कि codification is advanced form of legislative development, मतलब ये सारी चीजें होने के बाद फिर जब वो लॉ आता है तो वही एक फाइनल डेवलपमेंट होता है। तो हमने देखा कि इन टोटल अगर हम बात की जाए लीगल डेवलपमेंट की, तो ये एक छह, छह स्टेजेस में है, तीन हमारे स्टैटिक सोसाइटी में है और तीन हमारे प्रोग्रेसिव सोसाइटी में है। तो अगर आपसे, अगर आपसे पूछा जाए कि Legal fiction का कंसेप्ट किसने दिया था, तो आप बताएँगे कि ये हमारा जो कंसेप्ट है ये हमारे सर HENRY MAINE ने दिया था। इक्विटी का कंसेप्ट जो है इसको प्रोग्रेसिव सोसाइटी में किसने लाया था, तो इसको आप आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आए तो आप इसको इस तरीके से डील करेंगे। अच्छा, HENRY MAINE ने एक और कंसेप्ट दिया था जो थोड़ा अलग है कि movement from status to the contract. अब हम इसको समझेंगे कि इसका क्या मतलब है। तो इन्होंने कहा है कि जो movement of progressive societies has has hitherto been a movement from status to society. इन्होंने कहा कि जैसे जैसे सोसाइटी प्रोग्रेस करती है तो क्या होता है कि इंसान या फिर जो इंडिविजुअल है किसी भी सोसाइटी में वो एक स्टेटस, स्टेटस यानी कि जैसे कि इंडिया में अगर हम बात करें तो एक वर्ण व्यवस्था आप कह सकते हैं, या रूलिंग क्लास में बात करें तो भाई एक रूलिंग क्लास है, एक प्रीस्टली क्लास है, है ना। तो लेकिन अब क्या है कि जैसे सोसाइटी प्रोग्रेस होगी अब वो एक कॉन्ट्रैक्ट होता जाएगा। तो अगर आप, अगर आप याद करें तो सोशल कॉन्ट्रैक्ट जो थ्योरी है तो वो कहीं ना कहीं इससे थोड़ा बहुत रिलेट भी करती है। तो इन्होंने कहा कि एंशिएंट सोसाइटी है, एंशिएंट सोसाइटी में क्या होगा कि एक फैमिली वाज ए यूनिट, पहले के टाइम पे एक फैमिली एज ए यूनिट गिनी जाती थी और उस फैमिली के हिसाब से ही आपको एक स्टेटस मिलता था जो आपकी इच्छा अनुसार नहीं था। सपोज करो if you are born in a Brahmin family और इन अ शूद्र फैमिली, तो वो एक सोसाइटी ने आपको दे दिया, इम्पोज्ड है, आपका फिक्स्ड है, आप उसको बदल नहीं सकते हैं। तो ये एंशिएंट सोसाइटी में था। तो उससे क्या हुआ कि स्टेटस जो था आपका वो इनहेरिट होके आपके पास आ गया। तो जैसे कहीं के कहीं आपके से आपके पिताजी आपके लिए कुछ छोड़ गए हैं, है ना, जैसे इनके लिए इनके पिताजी हारमोनियम छोड़ गए थे। तो अब हम प्रोग्रेसिव सोसाइटी की बात करते हैं। तो प्रोग्रेसिव सोसाइटी में क्या होगा कि जो फैमिली के ऊपर डिपेंडेंसी है वो अब कम होती जा रही है, क्योंकि पहले जॉइंट फैमिलीज होती थी, अब न्यूक्लियर फैमिलीज हैं और उसमें भी इंडिविजुअल, जो इंडिविजुअलिज्म वाला कंसेप्ट है वो काफ़ी बढ़ रहा है। तो अब इंडिविजुअल बिकम द बेस्ट जज ऑफ हिज ओन गुड, मतलब अब इंसान अपने हिसाब से ही काम करता है।
ठीक है, तो अब इससे क्या हुआ कि एक तरीके का कॉन्ट्रैक्ट फॉर्म हो गया। लाइक अगर हम सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी की बात करें तो पहले स्टेटस था कि भाई राजा है वही रूल करेगा, लेकिन सोशल कॉन्ट्रैक्ट धीरे धीरे जब society social contract contract theory का कंसेप्ट आया तो सोशल कॉन्ट्रैक्ट में क्या हुआ कि लोगों ने अपने राइट्स गिव अप करके अपने रिप्रेजेंटेटिव चुना और वो उनको रूल करेगा। तो आप कहाँ से एक स्टेटस, एक स्टेटस से आप एक कॉन्ट्रैक्ट की तरफ जा रहे हैं, और रिसेंट का इससे बेस्ट एग्जांपल तो कुछ हो ही नहीं सकता हमारा। तो अब हम Henry Maine के क्रिटिसिज्म की बात करते हैं। तो पहला तो क्या है ना कि इन्होंने जो सोसाइटी थी अर्ली, जो पहले की सोसाइटी थी और आज की सोसाइटी है, उसको कुछ ज़्यादा ही ओवर, ओवर सिंप्लीफाई कर दिया गया है। क्योंकि ऐसा नहीं है कि पुराने टाइम पे जो प्रिमिटिव पीपल्स थे वो एडेप्टेबल नहीं थे नए लॉज के, है ना। इन्होंने तो उस सोसाइटी को स्टैटिक ही बता दिया, और उस टाइम पे भी लॉज बदलते थे लोगों के अपनी नीड के हिसाब से। अब दूसरी चीज़ क्या हुआ कि इन्होंने जो फर्स्ट स्टेज थी स्टैटिक, स्टैटिक सोसाइटी की जो फर्स्ट स्टेज थी उनमें इन्होंने कहा कि रूलर होगा और पैट्रियार्कल फॉर्म में होगा, यानी कि कोई पुरुष प्रधान समाज से ही कोई आदमी, कोई मैन आके रूल करेगा। लेकिन ऐसा नहीं है, पुराने टाइम में मैट्रियार्कल सोसाइटीज भी होती थी, है ना। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं तो इन्होंने कहा कि it, it has been observed that status does not necessarily gravitate to contract. तो इनका एक ये क्रिटिसिज्म भी था कि ज़रूरी नहीं है कि स्टेटस ही मतलब एक कॉन्ट्रैक्ट को अट्रैक्ट करे, ठीक है। उसके और भी कई चीज़ें होती हैं, मतलब हो सकता है कि इसके अपोजिट भी हो जाएं चीज़ें, जैसे कि, जैसे कि social welfare legislation in advance countries is status based. जैसे कि अगर आप इंडिया की बात लें तो अब जैसे कि आ, आ, अपने यहाँ रिजर्वेशन है, इंडिया में रिजर्वेशन है एस टी एस सीज के लिए, ओ बी सीज के लिए। तो ये क्या है, एक स्टेटस बेस्ड पे उनको एक, उनके लिए एक सोशल वेलफेयर लेजिस्लेशन बनाया गया है। तो ज़रूरी नहीं है कि स्टेटस से आप कॉन्ट्रैक्ट की ओर ही जाएं, कभी कभार हो सकता है कि स्टेटस जो है वो अभी भी रहे और उससे आपके लिए एक सोशल वेलफेयर लेजिस्लेशंस भी बना दिए जाएं। अब जैसे कि यूएस में आप देखिए कि एफ्रो अमेरिकन को एक स्टेटस बेस्ड पे उनके लिए पॉलिसीज बनाई जाती हैं। कनाडा में जो सिंगल मदर है उसको as a status of single mother recognise किया गया। तो मतलब स्टेटस तो है, ज़रूरी नहीं है कि वो एक कॉन्ट्रैक्ट में ही बदल जाए। तो हमारे सामने ये काफ़ी अच्छे एग्जाम्पल्स हैं और इंडिया का जो रिजर्वेशन वाला है वो तो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है ही। तो friends, subscribe my channel and you can also join me on my Telegram channel, जहां मैं आप लोगों को, अ, जो भी रिसेंट, अ, रिक्रूटमेंट्स के रिगार्डिंग नोटिफिकेशंस आएंगे या फिर कोई भी मेरे पास, अ, लॉ से रिलेटेड बुक होगी या कोई भी नॉलेज होगी तो मैं वहां आपसे शेयर करूंगा। और अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे इस ईमेल आईडी पे मेल कर सकते हैं।